गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है फरवरी सिक्स 2023 और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह आज फिर से हम लोग कुछ टॉपिक्स लेके आए हैं। देखा, आज नंबर ऑफ टॉपिक्स थोड़े से कम है, अच्छी बात है, थोड़ा समय बचेगा अपना। तो कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं? एक तो टॉपिक है वह है स्पाई बलून वाला, जो हम लोगों ने परसों भी किया था, शायद आपने कल भी किया था। हल्का सा देखेंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। ये तो रिपीटेड सही टॉपिक है, इसको आप छोड़ भी सकते हो। कैपिटल ऑफ आंध्र प्रदेश, ये इशू तब से चल रहा है जब से आंध्र प्रदेश को एज अ सेपरेट स्टेट बनाया गया है। कौन सी आंध्र प्रदेश की कैपिटल होगी आज तक डिसाइड नहीं हुआ अच्छे से, तो ये कंट्रोवर्सी पूरी क्या है उसके बारे में बात करेंगे। Child Marriage वाला इशू आसाम में काफ़ी सीरियस हो गया है, उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा ये थोड़ा सा फनी लग रहा होगा आपको, लेकिन ये सच्चाई है। हमारे कई सारे मॉन्यूमेंट्स वो अभी मिसिंग हो चुके हैं, क्यों हुए हैं, कैसे हुए हैं, थोड़ा उसके बारे में बात करेंगे। आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में थोड़ा सा आपको बताऊंगा। Windfall टैक्सेस क्या होते हैं, रिपीटेड टॉपिक है, अगर आपने पहले इसको पढ़ रखा था आप इसको छोड़ सकते हो, नहीं पढ़ा है तो आपके लिए नया हो जाएगा। एनर्जी ट्रांजिशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट editorial है आज, तो ये सबने पढ़ना है। मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन यहाँ से आ सकते हैं, Prelims में भी आ सकते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ है यहाँ पे जो हम लोगों ने पहले नहीं पढ़ा था। अ, तो कुछ ऐसा नया नहीं है आज के पेपर में कोई जो पढ़ने में बहुत मज़ा आए, बट एनीवेज एक बार थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। बट आज अ, खास हुआ था, आज मोतीलाल नेहरू जी आ, की आ, मृत्यु हुई थी आज के दिन 1931 के अंदर। और आपको पता ही है जवाहरलाल नेहरू जी के आ, पिताजी हैं ये, राइट। और 1919 में जो है आ, मोतीलाल जी पहली बार जो है इंटरनेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी बने थे। आ, 1923 में इन्होंने स्वराज पार्टी की आ, स्थापना किया था, ये भी आपको अच्छे से पता है, ठीक है। और 1928 में सेकंड टाइम, दूसरी बार जो है वो प्रेसिडेंट बने थे। और आनंद भवन जो आज एक एज ए म्यूजियम भी यूज़ किया जाता है इलाहाबाद के अंदर, ठीक है, उन्होंने वहाँ पर उसको ख़रीदा था। तो, तो इनके बारे में थोड़ा आप पढ़ सकते हो डेफिनेटली हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से। चलिए एक बार फ्रंट पेज पे देख लेते हैं क्या है। US shoots down balloons, Beijing warns होता आपको पता ही है। देखिए ये जो बलून था स्पाई बलून, देखिए यार चाइना का तो ये कहना है भैया स्पाई बलून था नहीं, ये एक नॉर्मल वेदर फोरकास्टिंग वगैरह के लिए, वेदर को मापने के लिए वो सब हम लोगों ने किया था। वो गलती से हवा अमेरिका की साइड चल पड़ी और वो उस तरफ गया। <laughs> मतलब कितना फनी सा आर्गूमेंट है, है ना, और हम लोग उसमें कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अमेरिका कहना है कि देखो भैया कई दिन से एक्चुअली जहाँ पे ये था ना वहाँ पे अमेरिका की कई न्यूक्लियर साइट्स हैं, तो उनका कहना है कि भैया स्पाई बलून है, और साफ ही पता लग रहा है स्पाई बलून है, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, ठीक है। तो उन्होंने इसको कई दिन के बाद मार गिराया है। मारना तो क्या ही है, वो उन्होंने जस्ट एक छोटा उसमें एक्सप्लोजन कर दिया और वो सारी चीज़ें। अब मिस्टर बाइडेन कह रहे हैं देखो कि मेरा मन तो इसको कई दिन पहले गिराने का था, लेकिन काफ़ी लोग वहाँ पे रहते हैं तो वो डेबरी जो है वो लोगों के सर ना फोड़ दे, <laughs> इसलिए जो मैंने इसको मना कर दिया था। देखिए इसने जो भी पिक्चर विक्चर लेनी होगी तो ले लिया होगा चार पाँच दिन के अंदर, है ना, तो ऐसा कुछ है नहीं। बट ये मामला जो है अभी लंबा जाएगा। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो बाद में बहुत एस्केलेट हो जाती है अनफॉर्चुनेटली। और चाइना का कहना है कि देखा भैया वो आप ना आपने ओवर रिएक्शन किया, इतना ज़्यादा रिएक्शन करने की रिक्वायरमेंट नहीं थी, गलती से आ गया था। लेकिन भैया अगर गलती से आ गया था आप उसको इन्फॉर्म कर देते हैं ना उनको।
जैसे ही वो आपके टेरिटरी से अमेरिका की तरफ जाना शुरू हुआ और उसने अलास्का में एंट्री किया, तब उनको फ़ोन करके बोल देते कि देखिए भाई साहब हमारे यहाँ से बलून आया, गलती से हवा से चल पड़ा, तो कोई बात नहीं, आपकी इंटेंशंस ठीक थे। आप उसको बता नहीं रहे हो, उन्होंने उसको पकड़ लिया है, तब आप उनको बता रहे हो गलती से आ गया, तो आपके इरादे भी ठीक नहीं हैं, हैं। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे चल रही हैं, एस्केलेट हो जाएगा अभी ये डेफिनेटली। तो आग तो पहले ही जल रही थी, ये घी डालने को उसमें काम करेगा और ये चीज़ आगे बढ़ेगी। बट हम तो यही चाहते हैं भाई समाज में शांति रहे, दुनिया में शांति रहे, ठीक है। स्पाई बलून के बारे में थोड़ा आपको बताता चलूँ, मतलब पढ़ना आपने खुद से बलान बताना तो क्या ही है इसमें। आ, स्पाई बलून को आ, first world war, second world war में खूब यूज़ किया गया। कोल्ड वॉर के दौरान भी स्पाई बलून का बहुत अच्छे से यूज़ किया रशिया ने और अमेरिका ने, और, और पिक्चर वगैरह क्लिक करने के लिए वो सारी चीज़ें। हालांकि सैटेलाइट से पिक्चर क्लिक की जा सकती है, लेकिन और क्लैरिटी वगैरह के लिए जो है वो सब किया जाता है। पर्पज़ वही रहता है, सर्विलियंस, रिकनेसांस, ठीक है। हाई एंड कैमराज होते हैं, सेंसर्स वगैरह रहते हैं इसके अंदर, और काफ़ी हाई ऑल्टीट्यूड पे उड़ता है ये, जहाँ पे यूजली हमारे जो कमर्शियल मिलिट्री एयरक्राफ्ट वगैरह नहीं जाते हैं वहाँ तक जाता है। तो मिसाइल वगैरह से बेसिकली जो है इसको टारगेट करना पड़ता है। और वैसे तो इसके अंदर स्टेल्थ टेक्नोलॉजी होती है, बहुत आसानी से पकड़ में नहीं आते हैं, लेकिन आ भी जाते हैं लेटर ऑन। आजकल तो बड़े सेंसिटिव से और बड़े हाई प्रोफाइल हमारे रडार्स हो गए हैं, पकड़ लेते हैं, उसको छोड़ते नहीं हैं। हाँ, लेकिन जो हमारे नॉर्मल सैटेलाइट फंक्शंस वगैरह होते हैं वो सब उसके काफ़ी लेस एक्सपेंसिव होता है ये, तो इसलिए इसको यूज़ किया जाता है। आजकल तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह का सब कुछ इसमें यूज़ किया जाता है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का, मशीन लर्निंग का, है ना। तो आजकल तो वो सारी चीज़ें हो गई है। तो this is something about spy balloon. India के ऊपर भी कई बार देखे जाते हैं, पाकिस्तान की साइड से आते हैं, खासकर बॉर्डर एरियाज़ में, तो वो चीज़ें होती रहती हैं। खैर, आंध्र प्रदेश कैपिटल कोनंड्रम ये थोड़ा पुराना इशू है। पुराना इशू इन द सेंस कि नाइनटीन, आपको पता है 2014 के अंदर आंध्र प्रदेश रिकॉग्निशन एक्ट पास किया गया था और आंध्र प्रदेश को सेपरेट कैपिटल बना, आंध्र प्रदेश को और तेलंगाना को सेपरेट कर दिया गया था, राइट। चलिए, लेकिन इस टॉपिक में जाने से पहले थोड़ा हम लोग पीछे जाते हैं कि आंध्र प्रदेश में बहुत सालों पहले से ही सेपरेट स्टेट की डिमांड शुरू हो गई थी। ये नाइनटीन फोर्टीज़ की बात है। उस समय क्योंकि मद्रास प्रेसिडेंसी हुआ करती थी, तो मद्रास प्रेसिडेंसी के अंदर ही आंध्र प्रदेश भी आया करता था। अब मद्रास प्रेसिडेंसी में ज़्यादातर लोग जो है वो तमिल स्पीकिंग हैं, और इधर जो है वो तेलुगु स्लीपिंग जो है स्पीकिंग लोग रहते हैं। तो ज़्यादातर जो रिसोर्सेज वगैरह के ऊपर जो अधिकार था या कंट्रोल किया करते थे वो तमिल स्पीकिंग पीपल किया करते थे, right, because Madras presidency was the home. तो डिमांड तब से शुरू हुई। तेलुगु स्पीकिंग लोगों ने कहा कि भाई हमें सेपरेट स्टेट चाहिए लिंग्विस्टिक बेसिस पे। शुरुआत में नेहरू जी और जो दूसरे लोग थे वो बिल्कुल भी फेवर में नहीं थे कि लैंग्वेज के बेसिस पे जो है वो स्टेट्स बनाए जाएं, लेकिन जब इतने सारे प्रोटेस्ट हुए 1952 में एक फ्रीडम फाइटर थे वहाँ से पोटी श्री रामल्लू जी, उन्होंने एक हंगर स्ट्राइक किया, भूख हड़ताल किया। 56 डेज़ की भूख हड़ताल के बाद उनकी डेथ हो गई। और उन्होंने बड़ा मनाने की कोशिश किया, हमारे जो पॉलिसी मेकर्स थे, पॉलिटिशियंस थे, इंक्लूडिंग नेहरू जी, वो काफ़ी ज़्यादा अड़े हुए थे अपनी डिमांड पे कि भाई हम लोग लैंग्वेज के बेसिस पे नहीं बनाएंगे स्टेट। उस समय के ऐसा लगता था हम लोगों को कि अगर लैंग्वेज के बेसिस पे बनाएंगे तो देश बंट जाएगा। यार हमारे देश में दस हज़ार से ज़्यादा लैंग्वेज बोली जाती है, अगर लैंग्वेज के बेसिस पे बनाने लगेंगे तो एक देश बचेगा ही नहीं। और तभी तभी हम लोग बाहर निकले थे, तभी तभी हमें इंडिपेंडेंस मिला था, तो ये उस समय का डर था। आज, आज हमें पता है कि लैंग्वेज के बेसिस बनाने में कैसी दिक्कत होती नहीं है, लेकिन उस समय माहौल अलग था। बट 56 डेज़ की हंगर स्ट्राइक के बाद अनफॉर्चुनेटली जो है इनकी डेथ हो गई। और जब इनकी डेथ हुई तो भैया लार्ज स्केल प्रोटेस्ट हुए, वहाँ पे सड़कों पे लोग उतर आए, मार काट हुआ, बहुत कुछ हुआ। फाइनली फिर जो है स्टेट रिकग्निशन कमीशन बनाया गया 1953 में, और पहला जो लिंग्विस्टिक बेसिस पे स्टेट बनाया गया इंडिया में वो बनाया गया आंध्र प्रदेश, जिसे मद्रास प्रेसिडेंसी से सेपरेट कर दिया गया। तो फाइनली जो है 1956 फर्स्ट ऑफ नवंबर को वो अलग हो गया। अब मुझे ये बताइए कमेंट सेक्शन में कि फर्स्ट ऑफ नवंबर को और कौन-कौन से स्टेट का फॉर्मेशन डे है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताओगे, ठीक है जी। तो ये किया गया था। आ, फिर 2014 में ऊपर हम लोगों ने देखा ही अभी पिछली स्लाइड में, अब आंध्र प्रदेश में भी अलग-अलग डिमांड चल रही है। तेलंगाना वाले काफ़ी समय से डिमांड कर रहे थे कि हमारा सेपरेट स्टेट बना दिया जाए। अब ये देखिए लिंग्विस्ट बेसिस पे नहीं है, ये बैकवर्डनेस के बेसिस पे है। Telangana is comparatively backward as compare to Andhra Pradesh, क्योंकि वो एक लैंड लॉक स्टेट है और बिकॉज वो वेस्टर्न घाट के है ना विंडवर्ड साइड और लीवर्ड साइड में भी आता है और रेन शेडो जोन में भी आता है, तो सेमी एरिड जोन है, तो वो सारी डिमांड हो रही थी इकोनॉमिक बेसिस पे, बैकवर्डनेस के बेसिस पे। फिर 2014 में फाइनली उसको अलग कर दिया गया। और भैया क्या कैपिटल होगी, अब ये सोचने वाली बात है। तो शुरुआत में डिसाइड किया गया कि हैदराबाद को हम लोग कॉमन कैपिटल रखेंगे अगले 10 साल के लिए और इसे एक हम लोग यूटी के तौर पर रखेंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आंध्र प्रदेश के उस समय के जो सीएम थे 2014 में चंद्रबाबू नायडू जी, उनके मन में कुछ और ही चल रहा था। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम लोग तेलंगाना के साथ कोई डील नहीं करेंगे, ठीक है, अपनी कैपिटल वो अपने पास रखें, हम अपना नया कैपिटल बनाएंगे एकदम सिंगापुर टाइप का। और एक्चुअली उस कैपिटल को बनाने के लिए जो डिज़ाइनर्स वगैरह, इन्वेस्टमेंट और जो भी कुछ हुआ ना, वो सिंगापुर से ही आया सब कुछ। तो उनका कहना था हम लोग इंडिया में सिंगापुर बनाएंगे, तो भाई वो चीज़ें चल रही थी। अब सिंगापुर कहाँ बनाएंगे ये भी सोचने वाली बात है। फिर उन्होंने क्या किया, Andhra Pradesh capital region development act pass किया और उन्होंने डिसाइड किया कि अमरावती को हम लोग जो है अपनी कैपिटल बनाएंगे, ठीक है, अमरावती को डिसाइड किया गया।
और ये, ये बिल्कुल एक ग्रीनफील्ड कैपिटल है, ठीक है, एक नया कैपिटल, बिल्कुल नया ज़मीन खरीदेंगे, एकदम बिल्कुल बेसिक से बनाएंगे। उसके लिए 33,000 एकड़ की ज़मीन भी खरीदी गई वहाँ के जो अब ये सारी एग्रीकल्चर लैंड थी, ठीक है, बहुत सारे गांव उसके अंदर इंक्लूड हुए, ज़मीनें खरीदी गई। अब वहाँ पे अलग से कंट्रोवर्सी है, बहुत सारे नेता लोग थे जो उनके चाचे भतीजे भाई बंधु, उन्होंने ही ज़मीन खरीद ली सारी की सारी, है ना, जो उनके नियर डियर जो हुआ करते थे, सब चीज़ें आपको पता ही है क्या होता है पॉलिटिक्स में ना, वो एक अलग कंट्रोवर्सी है, उस पर कभी बाद में बात करेंगे। बट एनीवेज 33,000 एकड़ ज़मीन खरीद ली गई। अब किसान तो किसान नहीं रहे, उन्हें तो ज़मीन दे दिया, कहीं और करने लगे, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पे चल रही थी। लेकिन फिर क्या हुआ, फिर एक जो है शिवा रामकृष्णन कमेटी अपॉइंट की गई 2014 में, ठीक है। इन्होंने कहा कि नहीं नहीं, अमरावती कैपिटल बनाना ठीक नहीं है, हम लोग क्या करते हैं, वाइजैक मतलब विशाखापट्टनम को नया कैपिटल बना देते हैं। देखिए विशाखापट्टनम ऑलरेडी एक डेवलप्ड सिटी है, है ना, कैपिटल, पोर्ट सिटी भी है, हिस्टोरिकल सिटी भी है, तो यहाँ पे कैपिटल शिफ्ट करना आसान है रादर देन बिल्कुल ग्राउंड लेवल से नई कैपिटल बनाना, उसमें तो सालों साल लग जाते हैं भाई, कैपिटल बनाना आसान काम तो है नहीं। तो ये डिसाइड किया गया इस कमेटी के द्वारा। अब अगली बार जो 2019 में चंद्रबाबू नायडू जी इलेक्शन हार गए, नई पॉलिटिकल पार्टी पावर में आ गई वाई एस आर। अब वाई एस आर के जो मिस्टर रेड्डी हैं उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, अमरावती से काम नहीं चलेगा, हम लोग क्या करेंगे, विशाखापट्टनम को कैपिटल बनाएंगे। अब उधर वाले जो किसान थे जिन्होंने ज़मीन बेच दी थी अपनी, अब बेचारे वो क्या करेंगे, अब वो फंस गए। फिर इन्होंने जब प्रोटेस्ट वगैरह शुरू हुए दोबारा से होना, तो इन्होंने क्या किया, एक और कमेटी वहाँ पे बना डाली, ठीक है। अ, मिस्टर, अ, वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी ने एक नया कमेटी बनाया। उस नए कमेटी ने क्या डिसाइड किया, उन्होंने कहा कि हम लोग क्या करेंगे, तीन कैपिटल बनाएंगे। विशाखापट्टनम को बनाएंगे अपनी एग्जीक्यूटिव कैपिटल, ठीक है जी, ओके। कुरनूल को बनाएंगे जुडिशियल कैपिटल, जुडिशरी वगैरह सारी वहाँ पे होगी, और अमरावती को बनाएंगे लेजिस्लेटिव लेज। इन्होंने तीन कैपिटल की बात किया, मतलब ये और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स चीज़ें करने के लिए, क्योंकि आपको पता है हमारे यहाँ पे जब तक ड्रामा नहीं होता तो चीज़ों में मज़ा नहीं आता है। <laughs> अब ये सारी चीज़ें हुई। अब 2020 में इन्होंने क्या किया, जो पुराने वाला एक्ट था, ये सी डी आर ए जो ऊपर आपको बताया था, उसको रिपील कर दिया, ख़त्म कर दिया, और एक नया A P decentralisation of the inclusive development of all regions, मतलब कि इसके अंदर तीन रीजन आने हैं ना, कुरनूल, अमरावती, विशाखापट्टनम, इसको पास कर दिया। अब भैया जो फार्मर्स लोग थे नाराज़ हो गए, ये चले गए आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में इन्होंने कहा कि देखिए माई बाप, हमारे तो ज़मीनें बिक चुकी हैं, ठीक है, हम अब क्या करेंगे, यहाँ पर कैपिटल बनाइए, हमें तो बड़े सारे इंसेंटिव दिए गए थे, बड़े बड़े मोटे मोटे वादे किए गए थे, अब उन वादों का क्या होगा, तो वो सब उन्होंने कहा। तो आंध्र प्रदेश की, अ, सरकार ने डिसीजन दिया, वर्डिक्ट दिया कि भाई अमरावती को ही कैपिटल बनाया जाएगा, जो पुराने वाला एक्ट है सी आर डी एक्ट, उसी के तहत काम होना चाहिए। अब ये जो नो-, रोज़ नए नए कानून बना देते हो, इससे कुछ होने वाला नहीं है, किसानों को नुकसान हो रहा है, वो सारी चीज़ें।
अब भैया मनमोहन, ये जो, अ, रेड्डी जी हैं, मोहन रेड्डी जी नाराज़ हो गए, वो चले गए सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट को कहा कि देखिए ये जो मामला होता है ये एग्जीक्यूटिव का मामला है, ठीक है, आप इसमें क्यों दखल अंदाजी कर रहे हो, है ना, आप टाउन प्लानर थोड़ी ना हो, आपका काम है जजमेंट सुनाना, टाउन प्लानिंग करना आपका काम नहीं है, ये सारा सरकार को देखने दीजिए। तो आंध्र प्रदेश के जो डिसीजन है उसके ऊपर स्टे लगा दिया गया बाय सुप्रीम कोर्ट। तो ये मामला चल रहा है भाई, कब कैपिटल बनेगा नहीं बनेगा वो अलग बात है। तो जब 2014 में कहा गया था भैया हैदराबाद को कैपिटल रख लो, अब 10 साल के लिए उसको कैपिटल रख लेते, 10 साल में अपना सेपरेट, अ, अलग से कर लेते, नया डेवलप कुछ ना कुछ। अब ना तो नया कैपिटल बना पाए, हैदराबाद से भी, भी हाथ से छूट गया, तो अब हाथ पे हाथ धर के बैठे हुए हैं। अब वो सारी समस्याएं हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। Action on child marriage leaves girls in distress, ये आसाम का मामला है बेसिकली। आसाम में ये टॉपिक हम लोगों ने लास्ट टू लास्ट वीक किया था, जिसमें आपको ये बताया था कि आसाम की गवर्नमेंट ने क्या किया है, कानून बनाया है, और मतलब कानून तो बनाई है, छोटी-छोटी कमिटीज़ बनाई हैं, हर गांव में, हर सिटी के अंदर, हर वार्ड के अंदर छोटी-छोटी कमेटी बना दी गई हैं, और जिन कमेटी के जो मेंबर्स हैं उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई है, अगर आपके एरिया में कहीं पे भी Child Marriage होती है, मतलब कोई गर्ल या बॉय 18 साल से कम है, स्पेशली गर्ल्स की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, तो आप उसकी जानकारी पुलिस को देंगे। और पुलिस को एकदम बिल्कुल साफ-साफ ये इंस्ट्रक्शंस दे दी गई हैं, अगर कोई ऐसा मामला आता है तो तुरंत के तुरंत कार्रवाई की जाए, उसमें कोई भी डिले नहीं होना चाहिए। तो ये है आसाम की गवर्नमेंट का एक मतलब डायरेक्शन जो उन्होंने वहाँ पे दिया था, ठीक है जी। अब उस केस में क्या हुआ, आसाम में बहुत सारे 33 से ज़्यादा Child Marriage केसेस आते हैं। कुछ खास डिस्ट्रिक्ट ऐसी हैं जो ट्राइबल डोमिनेटेड हैं या फिर, अ, जो मुस्लिम डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ पे थोड़े ज़्यादा केस आते हैं आसाम के अंदर। ये नेशनल हमारा जो है हेल्थ फैमिली सर्वे है उसने भी बताया था। तो जैसे ही ये चीज़ें हुई, अरेस्ट होने शुरू हो गए। 8000 से ज़्यादा अरेस्ट हो चुके हैं पिछले कुछ दिनों में, ठीक है, आ, जिनमें से कुछ लोगों को तुरंत छोड़ भी दिया गया। अभी जो है 2000 प्लस लोग एक्चुअली में, मतलब रियल सेंस में जो है वो जेल में हैं, जिनमें से अब देखते हैं वहाँ पे क्या होगा। सड़कों पे भी लोग आना शुरू हो गए हैं, ठीक है। आ, कई सारे इन्होंने थोड़े-थोड़े नाम यहाँ पे बता रखे हैं, 17 ईयर ओल्ड गर्ल, गोपाल बिस्वा, आ, रा-, राजबुल, ठीक है, एंड ऑल दैट। वो कुछ लोगों का तो ऐसा हो गया ना, देखिए उनकी उम्र तो 21, 18, 19 साल है, लेकिन उनके आधार कार्ड के अंदर जो है उनका डेट गलत दिया हुआ है। कुछ लोग 20-21 साल के हैं, लेकिन उनके स्कूल के सर्टिफिकेट में उनका एज जो है वो 17 साल दिया हुआ है। अब ऐसे पेपर वर्क भी तो ग्राहक हमारे यहाँ पे होता है ना दिक्कत। अब कई लोग ऐसे हैं जिनके बच्चे भी पैदा हो चुके हैं, अभी वो पिताजी जेल में पड़े हुए हैं, अब वो क्योंकि वाइफ जो है वो अंडर एज हैं, अब वो बेचारी क्या करेंगी, क्योंकि हस्बैंड तो चले गए जेल में, है ना, वही एक अर्निंग मेंबर हुआ करते थे। तो ऐसी कुछ कुछ दिक्कत अभी आसाम में होना शुरू हुई है। तो ये भी कोर्ट वोर्ट में मामला जाएगा, देखते हैं क्या होता है। Child Marriage के बारे में अगर बात करें हम लोग तो इंडिया में 1929 में पहली बार जो है एक शारदा एक्ट जो है बनाया गया था 1929 में। आपको पता ही है, उस समय कई सारे फ्रीडम फाइटर्स, फ्रीडम फाइटर तो नहीं कहूँगा, they were like more of the social reformers, ठीक है, जिसमें राजा राम मोहन राय और इस तरह के बहुत सारे ऐसे लोग थे हमारे वहाँ पे महान लोग। आ, तो उनके एफर्ट से पहली बार शारदा एक्ट जो है वो बनाया गया था। अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी हो थोड़ी बहुत अच्छे से तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि शारदा एक्ट के तहत गर्ल्स की और बॉयज़ की एज कितनी थी, मैरिजेबल एज, ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बताओगे मुझे। फिर 1978 में वही जो एज थी गर्ल्स की वो 15 साल से 18 साल कर दी गई और जो बॉयज़ की एज है वो 21 साल कर दी गई, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो उसके बाद हमारे यहाँ पे कई सारे एक्ट हैं, जैसे हिंदू मैरिज एक्ट है, आ, इस्लाम में तो एज सच वो प्यूबर्टी वाला है, बट एज सच कोई कानून नहीं है, ठीक है। प्यूबर्टी के बाद आप शादी कर सकते हो बच्चे की, तेरह चौदह साल पंद्रह साल में भी अलाउड है। उसके अलावा स्पेशल मैरिज एक्ट है 1954, prohibition of child marriage act है 2016, ठीक है, ये सब 18 साल की बात करते हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो भी लेटेस्ट हुआ था इंडिया में 2019-21 के लिए, उनका ये कहना है कि इंडिया में 23% जो गर्ल्स हैं उनकी Child Marriage होती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप वेस्ट बंगाल, बिहार और त्रिपुरा को देखो, इंडिया में तो टॉप 3 स्टेट्स हैं as per national family health survey, जहाँ पे 40% की आ, मतलब 40% की जो है वो Child Marriage हुई है व्हेन दे वर बिलो 18, ठीक है, ये थोड़ा आप देख सकते हो। ऑल ओवर वर्ल्ड की अगर हम लोग बात करें, इंडिया में सबसे ज़्यादा Child Marriage होती है, उसके बाद बांग्लादेश, नाइजीरिया, ब्राज़ील, इथोपिया और पाकिस्तान, ठीक है, आप वो देख सकते हो। कौन कौन से मेजर रीजंस हैं Child Marriage होने के? देखिए, ट्रेडिशनल सिस्टम है यहाँ पे, डिमांड ऑफ डाउरी की वजह से जो है वो सब यहाँ पे होता है, रिलेटिव्स के प्रेशर की वजह से, है ना, ये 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 बड़ा ख़तरनाक है हमारे देश में भाई। आधे लोगों को तो ड्रीम ये अचीव नहीं होने देते, है ना, पर रिश्तेदारों को पता नहीं क्या मिर्ची लगती है, जैसे ही बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ, खासकर लड़की, जैसे वो 12-13 साल की होती है, इसकी शादी करवा दो, शादी करवा दो, है ना, घर वाले चाहे ना भी करना चाहते हो, ये उनकी नाक में दम करवा के जो है वो करवा देते हैं। कोई लड़की आगे बढ़ना चाहती है, कोई बाहर जाके पढ़ना चाहती है, UPSC की तैयारी करना चाहती है, कुछ अचीव करना चाहती है, ये इनको सबसे ज़्यादा है कि नहीं, ये सिर्फ बड़ी सबसे बड़ी प्रॉब्लम <laughs> मुझे लगता है हमारे यहाँ पे यही है। अच्छे वाले रिश्तेदार नहीं कह रहा हूँ, जो दूसरे वाले रहते हैं। उसके अलावा सेफ्टी सिक्योरिटी की समस्या तो बहुत हमारे यहाँ पे है ही। तो कई बार पेरेंट्स सोचते हैं कि यार अभी लड़की जो है वो हमारे यहाँ पे सेफ्टी का कंसर्न है, किडनैपिंग हो जाती है, सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, रेप के केस बढ़ते हैं, सिक्योरिटी है, तो उनको जल्दी शादी कर दी जाती है, है ना। फैमिली मेम्बर्स की वजह से तरफ से भी प्रेशर आता है, लैंड ओनरशिप इश्यूज होते हैं, इकोनॉमिक हार्डशिप, पॉवर्टी, वो सब यहाँ पे रहता है, है ना। ट्रेडिशनल सिस्टम्स, कुछ हमारे यहाँ पे ऐसे कम्युनिटीज़ हैं जिनके अंदर ये ट्रेडिशन ही है कि लड़की की 14-15 साल की एज में शादी करने का, कई ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, राइट, वो सब करके। तो कल्चरल इश्यूज़ भी हैं, सबसे ज़्यादा तो कल्चरल इशू ही है 27% तो, है ना। तो आप ये थोड़ा देख सकते हो।
रिश्तेदार मुझे लगता है यहाँ पे थर्टीन परसेंट से थोड़ा ऊपर होने चाहिए थे, बट एनीवेज तो ये सब चीज़ें हैं Child Marriage को लेके, ठीक है जी। चलिए, A S I decides to form special panel to trace and certify twenty four missing monuments. ये तो बड़ा इशू हो गया भाई, हमारे मॉन्यूमेंट ही गायब हो गए। एक्चुअली बात यह है कि कैग ने, controller and auditor general of India ने अभी कुछ साल पहले क्या किया था, एक दो हज़ार तेरह में एक रिपोर्ट बनाई थी और उस रिपोर्ट में इन्होंने कहा था कि बानवे प्रोटेक्टेड जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो मिसिंग हो चुके हैं। मतलब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो लिस्ट है उसके अंदर वो प्रोटेक्टेड हैं, लेकिन जब आप ग्राउंड पे एक्चुअली में वहाँ पे जाओगे ना तो वहाँ पे कोई मॉन्यूमेंट है ही नहीं। मतलब कभी कभी ज़माने में हुआ होगा लेकिन उसकी प्रोटेक्शन किया नहीं, तो लोग, लोगों ने क्या किया, या तो उसको ऊपर कब्जा कर लिया, कैप्चर कर लिया उसको, वहाँ पे घर बना लिए, खेत बना लिए, ईंटा उठा के लेके चले गए लोग हमारे यहाँ पे, तो ईंटें उठा के लेके चले जाते हैं, है ना। तो वो सब चीज़ें हुई, बानवे मॉन्यूमेंट्स वहाँ पे नहीं मिले। हालांकि बाद में जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने खुद से उनको ट्रेस करने की कोशिश की तो अड़सठ मॉन्यूमेंट्स को ट्रेस कर लिया, लेकिन चौबीस मॉन्यूमेंट्स अभी भी मिसिंग है। मतलब समझ रहे हो ना, ये ट्रेस करने का मतलब क्या है, अगर वहाँ पे दस बीस ईंटा मिल गया है तो वो ट्रेस हो चुका है, अगर कुछ भी नहीं मिला है बिल्कुल, उसके अवशेष भी नहीं मिले हैं, तो वो अभी भी मिसिंग है। तो अभी, अ, अभी जो अपना बजट सेशन वगैरह चल रहा है वहाँ पे हो हल्ला हुआ, तो हो हल्ला होने के बाद सरकार ने कहा है कि भाई अभी हम लोग एक नया कमेटी बनाएंगे under archaeological survey of India. ये जो चौबीस मिसिंग मॉन्यूमेंट्स हैं इनको वो डिटेल में जाएंगे, देखेंगे, ठीक है। अगर वो नहीं मिलते हैं तो फिर हम उनको सर्टिफाई कर देंगे कि ये गायब हो चुके हैं। कई एग्जाम्पल भी इन्होंने यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे, अ, फरीदाबाद और कुरुक्षेत्र में जो कोस मीनार है, देखिए शेरशाह सूरी ने जब जीटी रोड बनवाया था तो उसमें क्या होता था, हर एक कोस के ऊपर, ठीक है, वो एक, एक लगाया करते थे, पिलर टाइप का लगाया करते थे, इसे मीनार कहते थे। आज भी लगे हुए हैं, अगर आप थोड़ा, अ, जीटी रोड की तरफ जाओगे चंडीगढ़ वाले रूट पे दिल्ली से, तो कई जगह पे आपको पानीपत में, सोनीपत में, थोड़ा आगे जो है करनाल के पास, अ, मधुबन के पास आपको कई कोस दिखाई देते हैं, लेकिन कई कोस गायब हो गए over a period of time, ठीक है। अ, राजस्थान के कुछ टेम्पल्स गायब हो गए भाई, ठीक है। उसके अलावा, अ, जो मुबारकपुर कोटला, ठीक है, अ, ये एक वली गोम-, गोमती है, ये गायब हो गया। कई सारी चीज़ें हैं, अभी इतना ना डेटा आपको याद नहीं करने की रिक्वायरमेंट ज़्यादा नहीं है। इस समय जो हमारा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, अ, three thousand six hundred and ninety three protected monuments को जो है वो सब चीज़ें करता है, ठीक है। तो अभी archaeological survey of India survey करेगा तो फाउंड और नॉट फाउंड की कैटेगरी में उनको जो है वो रखेगा कि कौन से मिले हैं नहीं मिले हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का एक पुराना कंटेंट है, मैंने आपको पहले दिया हुआ है, थोड़ा आप इसको सेल्फ स्टडी से भी पढ़ सकते हो। बट इसका जो क्रेडिट जाता है वो अलेक्जेंडर कनिंघम को जाता है। एटीन सिक्सटी वन में उन्होंने इसको क्रिएट किया था और उनको फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी कहा जाता है और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में ही आता है। और फिर बाद में हम लोगों ने ancient monument and archaeological site and remains act nineteen fifty eight भी पास किया था, ठीक है। वो थोड़ा सा आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, ठीक है जी। चलिए।
हाँ देखिए ये क्वेश्चन आता है यहाँ से एक 1985 में UPSC में क्वेश्चन पूछा गया था ये मेंस में, तब तो हम लोग पैदा भी नहीं हुए थे, उनसे पहले ही क्वेश्चन आ गया था। What measures have been taken by the government of India for the protection and the preservation of historical monuments and relics? What are the responsibility of the Archaeological Survey of India in this regard? ठीक है, तो ये आपको आंसर करना है, छोटा सा आसान क्वेश्चन है बिल्कुल ही, ठीक है, आराम से हो जाता है। चलिए जी, Windfall tax on crude oil and diesel ATF hiked. ATF का मतलब होता है एविएशन टर्बाइन फ्यूल, ठीक है। तो थोड़े समय पहले सरकार ने last to last week basically windfall tax को थोड़ा सा कम कर दिया था, अभी दोबारा से इंक्रीज कर दिया है। आ, थोड़ा सा आइडिया आपको दे देता हूँ कि ये Windfall एक्चुअली होता क्या है टैक्स। Windfall टैक्स किसी भी ऐसे प्रॉफिट के ऊपर लगाया जाता है जो अनएक्सपेक्टेड होता है, ठीक है। मतलब जैसे आपने लॉटरी लगा दी, ठीक है, आप सड़क से जा रहे थे, आपने, आपके पास दस रुपये एक्स्ट्रा पड़े हुए थे, आपने दस रुपये की लॉटरी खरीदी और उस दस रुपये की लॉटरी में आपका एक करोड़ रुपए का इनाम लग गया भाई, एक करोड़ का प्राइज मिल मिल गया आपको। पहले आपने तो कुछ एफर्ट नहीं किया ना, आपने ज़िंदगी में कुछ मेहनत नहीं किया, आपने सिर्फ ये किया कि जाके उसको खरीद लिया। इसे कोई आप मेहनत नहीं बोलोगे, इसे कोई रिसर्च नहीं बोलोगे, ठीक है। अब ये आपका क्या है, ये गेन है, Windfall गेन, जो अनएक्सपेक्टेड होता है और आपको अपनी मेहनत से बहुत ज़्यादा मिल जाता है, उसे Windfall गेन कहते हैं। अब जब ऐसा कोई गेन होता है तो पीछे से सरकार आपके ऊपर नज़र रखती है। सरकार कहती है बेटा तुम्हें इतना बेनिफिट हुआ है, इसमें हमें क्या मिलेगा। तो जो सरकार को मिलता है ना उसे कहते हैं Windfall टैक्स, ठीक है। अब कई बार ऐसी कंपनी होती हैं, अब जैसे रिलायंस कंपनी ही समझ लो आप, रिलायंस का ही एग्जांपल है वैसे ये, ठीक है। जामनगर में रिलायंस की जो है में जो है वो एशिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी है। अब रिलायंस वाले क्या करते हैं, वो क्रूड ऑयल परचेज करते हैं जामनगर वाली रिफाइनरी में, उसको रिफाइन करते हैं, उसमें से प्रोडक्ट बनाते हैं, पेट्रोल, डीजल, वैक्स वगैरह दुनिया भर की चीज़ें बनाते हैं और फिर उन प्रोडक्ट्स को आगे दूसरी कंट्रीज़ में बेच देते हैं। ये उनका इस तरह का प्रॉफिट मॉडल रहता है। अब क्रूड ऑयल इंटरनेशनल मार्केट में क्या हुआ, इंक्रीज हो गया उसका प्राइस, रशिया यूक्रेन वगैरह वो वो सब हुआ, जिसकी वजह से ये जो प्रोडक्ट थे रिलायंस वाले वो भी भाई double double triple triple rate में बिकने लगे। तो रिलायंस कंपनी को जो है बहुत सारा बेनिफिट हुआ। अब अच्छा रिलायंस हमें थोड़ा सा इन्होंने क्या किया, अब आपको पता ही है कि रशिया हम लोगों से क्या कर रहा था, डिस्काउंट में ऑयल दे रहा था। अब रशिया रिलायंस वाले उधर से डिस्काउंट में खरीद रहे थे, लेकिन आगे उसको डबल ट्रिपल प्राइस में बेच रहे थे।
अब इसमें रिलायंस ने तो कुछ नहीं किया ना, वो तो रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, वो अलग बात है। तो रिलायंस को तो बैठे बैठे ही कमाई होगी उनके तो, है ना। तो सरकार ने क्या कहा रिलायंस को, देखो बेटा ये आपका विन Windfall टैक्स है, तो इसलिए आपको इसके ऊपर टैक्स लगाना पड़ेगा। तो ये टैक्स सरकार ने शुरुआत में लगाया था, अभी थोड़ा इसको कम कर दिया था, लेकिन अभी थोड़ा सा इसको दोबारा से बढ़ा दिया है। डीजल के ऊपर जो है आ, पहले ये पाँच रुपये था पर लीटर, इसको अभी सेवन पॉइंट फाइव लीटर कर दिया गया है। ए टी एफ जो एविएशन टर्बाइन फ्यूल होता है, पहले it was around three point five rupees per litre, इसको सिक्स कर दिया गया है। ये आपको डेटा याद नहीं करना है, बस कंसेप्ट पता होना चाहिए कि क्या होता है क्या नहीं होता है। Windfall टैक्स का पर्पज़ क्या है, इसके टाइप कौन से होते हैं, कैलकुलेशन कैसे की जाती है, इंप्लीमेंटेशन वगैरह कैसे होता है, ये आपको सेल्फ स्टडी के लिए मैंने दिया हुआ है। Windfall टैक्सेस को काफ़ी क्रिटिसाइज भी किया जाता है बहुत सारे एक्सपर्ट्स के द्वारा, ठीक है, इसका काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट भी होता है। एक तो इन्वेस्टमेंट रिड्यूस होती है, भाई जो बिजनेसमैन है वो कर कहीं पे इन्वेस्टमेंट करता है, कोई फैक्ट्री लगाता है, कुछ भी करता है तो प्रॉफिट के लिए करता है ना। अब सरकार आपके ऊपर Windfall टैक्स लगा दिया, आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, तो सबसे बड़ी बात है तो क्यों इन्वेस्टमेंट करेगा। और ये अनफेयर पनिशमेंट है। अब उनका कसूर थोड़ी है, वो उनका, उनका प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, उनका कसूर थोड़ी है कि रिलायंस वो जो रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, वो तो अपना काम कर रहे थे ना। तो ये अनफेयर पनिशमेंट उनको दिया जा रहा है, ऐसा कुछ लोगों को लगता है। इससे चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं, ठीक है, और दुनिया भर में उस कंट्री की एक ऐसी इमेज बन जाती है कि ये कंट्री जो है वो बिजनेस फ्रेंडली नहीं है, तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस का भी उससे नुकसान होता है, राइट। वो सारी चीज़ें हैं और पॉलिटिकल चैलेंज तो ऑफकोर्स यहाँ पे हैं ही। थोड़ा देख सकते हो ये मेंस के पर्सपेक्टिव से थोड़े पॉइंट हैं, तो कई ये पॉइंट काफ़ी सब्जेक्टिव होते हैं, ठीक है, बट आप इसको थोड़ा सा आइडिया ले सकते हो कि हाँ भाई किस तरह से चीज़ें काम करती हैं। क्वेश्चन बनाने को क्वेश्चन भी बना सकता है, what do you understand by windfall taxes, discuss the benefits and drawbacks in present context, ठीक है। तो 150 वर्ड में 10 मार्क्स में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बेनिफिट के बारे में हम लोग पहले बात कर चुके हैं, डाउन जो इसके डाउन साइड है वो भी हम लोगों ने पहले बात कर चुके हैं। रिपीटेड सा टॉपिक है, कुछ नया इसमें कुछ खास था नहीं, बट एनीवेज थोड़ा कंटेंट आपको मिल गया है, एक दो बार पढ़ोगे तो अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। India's just energy transition is more than the coal story, ये वाला पॉइंट आपको पता होना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। Prelims में डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन आएगा आपके पास, ठीक है, Mains में तो आएगा ही आएगा, Prelims में भी आएगा। जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप, इसके बारे में सवाल आपसे आने वाला है। कब बनाया गया था? बेसिकली इसकी शुरुआत ना कोप 26 में हो गई थी, ग्लासगो के अंदर, ठीक है। तो देखिए आपको पता ही है कि जो डेवलपिंग कंट्री होती हैं वो डेवलप्ड कंट्री से लगातार डिमांड करती रहती हैं कि हमें पैसा दो, फंड दो, है ना, हमें टेक्नोलॉजी दो। हम उनके ऊपर सर के ऊपर खड़े रहते हैं कि हमें, हमें नहीं पता, हमें तो चाहिए। अगर आप चाहते हो कि रियल में हम लोग क्लाइमेट के लिए कुछ करें तो हमें फंडिंग दो। देखिए भाई हम तो गरीब कंट्री हैं यार, हमारे पास पैसा नहीं है। हमारी कंट्री की जो पर कैपिटा इनकम है वो बेचारी टू थाउजेंड डॉलर्स है पर ईयर, है ना। उन कंट्रीज की जो है वो fifty sixty thousand seventy thousand dollar जाती है। तो उनके कंपैरिजन में हम तो कुछ भी नहीं है, है ना। उनका सबसे गरीब आदमी भी हमारे यहाँ पे जो अमीर आदमी उनके बराबर में काम करता है, तो हमें तो पैसा चाहिए यार उनसे। तो उन्होंने डिसाइड किया फाइनली ग्लासगो में, और उन्होंने एक जो है पार्टनरशिप फंड बनाया जिसे कहा गया just energy transition partnership, J E T P। याद रखना इसको, बिल्कुल Prelims में क्वेश्चन पूछेगा आपसे वो। ग्लासगो में इसकी शुरुआत हुई थी। तो इन्होंने क्या कहा था कि हम लोग ये जो रिच कंट्री हैं वो पुअर कंट्रीज को एमिशन को रिड्यूस करने के लिए पैसा देंगी। इसमें सबसे ज़्यादा जो फोकस किया गया था वो कोल के ऊपर किया गया था। और ये टर्म आपने याद रखनी है, phase out. Phase out, phase out का मतलब होता है किसी भी चीज़ को रिमूव कर देना। तो ये चाहते हैं कि कोल को हम लोग रिमूव कर दें पूरी तरह से। रिच कंट्री चाहती हैं कि गरीब जो कंट्री हैं, डेवलपिंग कंट्री हैं, वो कंट्री अपनी कंट्री में से कोल बेस्ड एनर्जी को फेज आउट कर दें, पूरी तरह से रिमूव कर दें। इन्होंने पहले फेज में जो फंडिंग देना शुरू किया था वो साउथ अफ्रीका को देना शुरू किया था। अभी सेकंड जो फंडिंग का राउंड होगा उसमें इन्होंने क्या किया है, इंडिया, इंडोनेशिया, सेनेगल और वियतनाम से बातचीत करना शुरू कर दिया है। तो मतलब इन कंट्री को फंडिंग मिलेगा। इसका फोकस रहता है कोल के ऊपर, फेज आउट। ये टर्म आपने याद रखनी है, फेज आउट पूछेगा आपसे एग्जाम में, ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब बात करते हैं इंडिया के बारे में। भाई क्या इंडिया कोल को फेज आउट कर सकता है अपनी एनर्जी नीड से, अपनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन से? बिल्कुल भी नहीं कर सकता। तो इंडिया ने यही कहा है कि देखो भाई, आप पैसा दे रहे हो अच्छी बात है, एफर्ट ले रहे हो, हम आपका अप्रिशिएट करते हैं, but I am really very sorry, India phase out करने की पोजीशन में नहीं है। हाँ, इंडिया ने इनको नया टर्म दिया, आपको पता है टर्म देने में तो इंडिया वाले माहिर हैं, फेज डाउन, ठीक है। फेज आउट के जवा-, जवाब में, आ, हमारा जवाब था फेज डाउन, मतलब हम लोग ख़त्म नहीं करेंगे कोल के यूज़ को करना, क्योंकि हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते भाई अभी। हाँ, उसको रिड्यूस ज़रूर करेंगे, थोड़ा कम करना शुरू कर देंगे, क्योंकि 2070 का टारगेट है हमारा। धीरे धीरे फेज डाउन करेंगे, फेज आउट नहीं करेंगे। बार बार फोकस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि एग्जाम में यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं इस तरह की चीज़ों से, ठीक है। तो क्या है चैलेंजेस? बहुत सारे चैलेंजेस हैं। फोसिल डिपेंडेंट जॉब्स, अब भाई हमारे यहाँ पे जो कोल माइनिंग होती है, हज़ारों लाखों लोग उसमें एम्प्लॉयड हैं। जो थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं उसके अंदर कितने लोग एम्प्लॉयड होंगे, जो कोल को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट किया जाता है उसमें कितने लोग इन्वॉल्व होंगे, बाकी रिसर्च करना, सर्वे करना, है ना, टेक्निकल चीज़ें करना, लाखों लोग हमारे यहाँ पे कोल माइनिंग सेक्टर में इन्वॉल्व हैं इंडिया में। उनकी जॉब्स का क्या होगा अगर आप कोल को ही रिमूव कर दोगे? सबसे बड़ी बात तो ये है, राइट। उसके अलावा it will disrupt future energy access. देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं, डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्री में जो फ़र्क है। आपको पता है कि डेवलप्ड कंट्री ऑलरेडी अपनी पीक पे पहुँच चुकी हैं, ठीक है, डेवलपिंग कंट्री अभी ग्रो कर रही हैं। डेवलप्ड कंट्री में समस्या क्या है? ओवर कंजम्पशन की समस्या है। जितनी लोगों को बिजली की वहां पर रिक्वायरमेंट होती है उसे दस गुना ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं। डेवलपिंग कंट्री में लोगों के पास ज़रूरत है, उनके पास अपनी ज़रूरत से कम बिजली है बेचारों के पास। तो डेवलपिंग कंट्री में फ्यूचर में डिमांड बढ़ेगी और ये कंट्रीज अपनी डिमांड को कम कर सकते हैं क्योंकि ये ऑलरेडी ओवर कंजप्शन कर रहे हैं। तो दोनों देशों में सिचुएशन अलग है भाई। तो अगर हम लोग कोल को फेज आउट कर देंगे as per this agreement, future में जो डिमांड बढ़ेगी इंडिया में उसको हम लोग कैसे टैकल करेंगे? देखिए सोलर के पास, विंड के पास, हाइड्रो के पास इतना कैपेसिटी नहीं है कि वो सारी डिमांड को फुलफिल कर दे। हाँ, कुछ कर सकता है एज अ हेल्पिंग हैंड, लेकिन पूरी तरह से रिप्लेस करने की पोजीशन में नहीं है, राइट। वो सारी बातें हैं। और कोल वोल से हमें इतनी इनकम भी मिलती है, है ना, कितना पैसा हम लोगों को मिलता है, राइट। और अगर हम लोग सारा पैसा सरकार सोलर में लगा देगी, विंड में लगा देगी, तो सरकार के पास पैसा ही नहीं बचेगा। जो वेलफेयर प्रोग्राम है वो हम लोग कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, राइट। और इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, आप ये देख चीज़ देखिए कि जैसे झारखंड है, बिहार है, उड़ीसा है, ठीक है, वेस्ट बंगाल है, यहाँ पे जो बिजली पैदा हम लोग करते हैं, अब यहाँ पे हैवी इंडस्ट्री है, छोटा नागपुर प्लेटू में इंडिया की मोस्टली हैवी इंडस्ट्री सेटल है। क्यों है? क्योंकि वहाँ पे आपको कोल मिल रहा है, सस्ता कोल मिल रहा है, सस्ती बिजली मिल रही है। अगर हम लोग कोल को ही रिमूव कर देंगे तो वहाँ पे हैवी इंडस्ट्री का क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है। तो ये जो स्टेट्स हैं पहले ही वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं, अगर आप वहाँ से कोल रिमूव कर दोगे तो फिर तो बेचारों का मतलब राम नाम सत्य ही हो जाएगा। ये समस्याएं बहुत सारी हैं, ठीक है। हर कंट्री की स्पेशल नीड्स होती हैं जो इस अग्रीमेंट में कंसिडर नहीं की गई हैं, ठीक है। फ्यूचर की वाली डिमांड की बात हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है। एंड इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज ऑल्सो, है ना, तो वो तो ब्यूरोक्रेसी तो हमेशा रहती ही है। इंडिया बहुत एफर्ट ले रहा है अपने हिसाब से जो हमें करना चाहिए। जैसे हमारे जो पंचामृत टारगेट्स हैं, ठीक है, वो उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। हालांकि उतना अचीव नहीं कर पा रहे हैं जो हमने सोचा था, बट कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हैं ना। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन हम लोगों ने चलाया है, पीएलआई स्कीम्स हम लोगों ने चलाई हैं, नेशनल कार्बन मार्केटिंग हम लोगों ने स्कीम चलाया है। अब ये देखिए, आपको मैं करंट अफेयर में अभी सुबह सुबह तो इनको डिटेल में नहीं जा सकता। हाँ, पहले हम लोगों ने फ्यूचर में इनके बारे में बात किया है, बट आपको सजेस्ट करता हूँ प्लीज़ आप इंडिपेंडेंटली जाएँ, इनके बारे में पढ़ें और अपने नोट्स बनाएं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं ये एनवायरनमेंट इकोलॉजी वाले पर्सपेक्टिव से, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप इसको लाइटली मत लीजिए, ठीक है। थोड़ा जाएं, सर्च करें, अपने नोट्स बनाएं इनके बारे में, ठीक है। डिटेल में मैं नहीं जा सकता अभी। बट क्या ये हमारे लिए एनफ है? नहीं, एनफ तो कुछ भी नहीं होता, हमेशा कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट के चांसेस रहते ही हैं। और हम लोग क्या कर सकते हैं, एक तो हमारा जो नॉन फॉसिल कैपेसिटी एडिशन है वो हम लोग रिमूव और इंक्रीज कर सकते हैं। 2020 में हमारा जो, अ, कैपेसिटी था दैट वाज ओनली 16 गीगावाट पर ईयर। अगर हम अपने पंचामृत टारगेट को अचीव करना है तो हर साल इंडिया को 75 गीगावाट नॉन फॉसिल मतलब विंड सोलर से एनर्जी पैदा करनी पड़ेगी। तो अपने टारगेट से हम लोग बहुत पीछे हैं, तो पहले तो इसको किया जाना चाहिए। उसके अलावा एग्रीकल्चर सेक्टर में जो इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड होती है उसका हम लोग सोलराइजेशन कर सकते हैं। इसके लिए हम लोगों ने स्कीम भी चला रखी है, पीएम, पीएम कुसुम, है ना, इसको थोड़ा सा अच्छे से इम्प्लीमेंट करिए, ये किया जा सकता है। Electrification of the diesel powered S M S जो हमारे यहाँ पे माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज हैं, छोटे कारखाने जो होते हैं, अभी जो बिजली उनको दी जा रही है वो सोलर बेस्ड होती है, सॉरी कोल बेस्ड होती है, तो आप इनका इलेक्ट्रिफिकेशन कर सकते हैं। ये लोग कोल का डायरेक्ट यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रिफिकेशन करेंगे तो क्लीन एनर्जी आएगा, राइट, वो सब चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। उसके अलावा हमारा, हमारी कंट्री में, अ, जो बिजली पैदा करने के लिए जो कंपोनेंट्स होते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, या फिर जो क्लीन एनर्जी जैसे सोलर पैनल्स हो गया, सोलर पैनल्स वगैरह हम लोग इंडिया मोस्टली इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, या जो, अ, विंड एनर्जी के लिए जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो सब मोस्टली हम लोग इंपोर्ट करते हैं। तो ये कंपोनेंट हम डोमेस्टिकली बनाएं तो ज़्यादा बेटर होगा, ये चीज़ें हम लोग डेफिनेटली, इससे सस्ता हो जाएगा। इंडिया में जो सोलर पैनल्स होते हैं वो चाइनीज सोलर पैनल से 20% कॉस्टली होते हैं, जिसकी वजह से वो ग्रोथ हम लोग नहीं कर पा रहे हैं। तो कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस भी बहुत ज़रूरी है, है ना, ताकि हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री ग्रो करे। कोल के बारे में तो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, कोल को इंडिया फेज आउट नहीं कर सकता, हाँ फेज डाउन कर सकते हैं डेफिनेटली। एक तो हमारे यहाँ पे ईजिली अवेलेबल है, सस्ता होता है, ठीक है। और एक चीज़ इन्होंने यहाँ पे जो कही है, थोड़ा मुझे डाउटफुल लगता है वैसे, ये इनका ये कहना है इस आर्टिकल में, सर का ये कहना है कि भाई कोल जहाँ पे पैदा होता है वहीं पे बिजली पैदा की जानी चाहिए, ठीक है, रादर देन कोल को आप ट्रांसपोर्ट करके लेके जाओ, इनका ये कहना है, ठीक है। ट्रांसमिशन कॉस्ट क्योंकि 1/3 टोटल कॉस्ट जो है वो, अ, उसके अंदर आती है, तो अगर हम लोग, अ, कोल माइनिंग वाली जगह पे ही अगर कोल से एनर्जी बनाएंगे, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेंगे, तो इससे बहुत ज़्यादा हमारा, अ, कॉस्ट जो है बच जाएगा।
ठीक है, ऐसा इन्होंने कहा है। तो rather than taking coal from resource region to another regions, ठीक है, मतलब ऐसा मत करो आप कि भाई आप रानीगंज से कोल लेके गए कलकत्ता में, कलकत्ता में जाकर प्लांट लाए। इन्होंने ये कहा है कि yes we need to manufacture electricity, we need to produce electricity in Raniganj itself rather than taking coal from Raniganj to Kolkata and then produce electricity there, क्योंकि ये जो ट्रांसमिशन कॉस्ट है it is actually one third of the total cost. तो इन्होंने एक चीज़ बोली है। और इंडिया में देखो हम लोगों ने पहले ही बात किया था कि जो सोलर होती है, विंड होता है, हाइड्रो होता है, ये ठीक है, सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन क्या ये हमारी पूरी डिमांड को फुलफिल करेंगे? नहीं। आने वाले समय में कोल ही हमारी फ्यूचर डिमांड को फुलफिल कर सकता है, ठीक है। इन्होंने ये कुछ चीज़ें बोली हैं। उसके अलावा कुछ नई टेक्नोलॉजी हम लोग डेवलप कर सकते हैं कोल बेस्ड, जैसे हमारे जो चिमनी होती हैं थर्मल पावर प्लांट में, तो यहाँ से हम लोग कार्बन कैप्चर कर सकते हैं ताकि जो सी ओ टू है वो रिलीज़ ना हो, ठीक है। नया फंडिंग वगैरह हम लोग यहाँ पे लेके आ सकते हैं। अब इंडिया के पास जो है जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है, तो डेफिनेटली इंडिया के पास एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, हम लोग बाकी कंट्री के साथ नेगोशिएट कर सकते हैं इस मामले में। तो ये कुछ कुछ चीज़ें इन्होंने यहाँ पे बताई थी। तो आज के लिए मेरे ख्याल से सफिशिएंट है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best, जय हिंद।